आज हम आपके साथ शेयर करेंगे लौकी और पत्ता गोभी के बहुत ही स्वादिष्ट व हेल्दी बड़ा। बड़ा बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक मुट्ठी कढ़ी पत्ता ले लिए हैं, छोटे चम्मच से चौथाई चम्मच साबुत धनिया ले लिए हैं और छोटे चम्मच से चौथाई चम्मच हमने यहाँ पे साबुत जीरा ले लिए हैं, तीन हरी मिर्च ले लिए हैं, रफली कटा हुआ एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिए हैं। तो सबसे पहले अब हम इन सभी चीज को जार में डाल लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और इसको हम थोड़ा सा खुरदुरा पीस लेंगे। तो देखिए इसको हमने थोड़ा सा खुरदुरा पीस लिए हैं। यहाँ पे हमने 200 ग्राम लौकी को पहले से ही कद्दूकस कर लिए थे और 100 ग्राम पत्ता गोभी को बारीक बारीक काट लिए थे। तो अब इसमें हम डाल देंगे पीसे हुए मसाले को। अब इसमें हम डाल लेंगे 100 ग्राम चावल का आटा। चावल का आटा हमने छान के नहीं रखे थे, इसलिए अब हम इसको छान लेंगे। और इसमें अब हम डाल लेंगे 100 ग्राम बेसन। अब इसमें हम दो चम्मच डाल लेंगे सफ़ेद तिल और चौथाई चम्मच हम इसमें डाल लेंगे हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच चाट मसाला, चौथाई चम्मच गरम मसाला और चौथाई चम्मच अब इसमें हम डाल लेंगे लाल मिर्च पाउडर। थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती डाल लेंगे, स्वादानुसार नमक। अब इसमें हम बिना पानी डाले इसको हम अच्छे से मिला लेंगे, क्योंकि लौकी में ऑलरेडी पानी है तो इसमें हमें पानी डालने की जरूरत नहीं है। लौकी में जितना पानी है उतने से ही हम इसको अच्छे से मिला करके इसका सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसको अच्छे से मिला करके सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ से हम लेंगे एक रोटी के लोई के बराबर मिक्सचर। इसको सबसे पहले हम हाथ से गोल घुमा करके इसकी लोई बना लेंगे और इसके बाद हम इसको चिपटा कर लेंगे। अब इसमें हम होल बना लेंगे। तो देखिए इसमें हमने होल भी कर लिए हैं। ऐसे ही हम सारे बड़े को बना करके रख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने सारे डो से बड़े बना करके तैयार कर लिए हैं। अब इनको हम सेलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक पैन में थोड़ा सा तेल डाल करके पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिए थे। तो तेल अब अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम एक एक करके बड़े को डाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने एक एक करके पूरे बड़े को डाल लिए हैं। अब इसको हम एक तरफ से गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होते तक सेक लेंगे। फिर इसके बाद हम इसको दूसरे तरफ से भी पलट करके सेक लेंगे। तो देखिए बड़ा अब एक तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी हो गया है। तो अब इसको हम पलट लेंगे। तो देखिए पलटने के बाद बड़े का कितना अच्छा कलर आ गया है और कितने अच्छे से सिक गए हैं बड़ा। ऐसे ही हम पूरे बड़े को पलट लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने पूरे बड़े को पलट लिए हैं। अब दूसरे तरफ से भी हम इसको गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होते तक सेक लेंगे। तो दूसरे तरफ से भी बड़ा गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी हो गया है। तो अब इसको हम एक एक करके निकाल लेंगे। तो देखिए हमने सारे बड़े को एक एक करके निकाल लिए हैं। अब इसको हम खट्टी मीठी चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करेंगे। लौकी और पत्ता गोभी के बहुत ही स्वादिष्ट व क्रिस्पी बड़े बनके हो गया है रेडी। तो इसको हम तोड़ करके भी दिखाते हैं। तो देखिए तोड़ने के बाद कितने अच्छे से क्रिस्पी और जालीदार बड़ा बना है। तो फ्रेंड्स एक बार आप भी बनाइए मेरे तरीके से लौकी व पत्ता गोभी के बहुत ही स्वादिष्ट व क्रिस्पी बड़े। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।